बयानबाजी बंद कर दीजिए, जो आपने कहा सुकना नाक कटेगी वही होगा।
<laughs> नाक कट जाएगी।
जी।
हैं जो अनावश्यक तरह से बयान दे, दे रही है मेरे खिलाफ कि मैं शादी करूँगी, उनकी भी नाक जो है एक दिन सुपनका की तरह कट जाएगी।
जी।
आप चाहते हैं कि शिवरंजनी तिवारी जिस तरह से ये कह रही हैं कि उनकी शादी जो है बाबा बागेश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री से हो जाए, आप चाहते हैं? आपका निजी विचार क्या है?
नहीं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं J Bharat News. मेरे साथ खास बातचीत करने के लिए 12 साल के वायरल महंत जो है Suraj Das Mahraj हैं, जिनकी जो है तुलना इस समय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से की जा रही है, जिसे कहा जा रहा है कि भविष्य के मुख्यमंत्री जो है Suraj Das Mahraj बनेंगे। लेकिन Suraj Das Mahraj जो है हनुमानगढ़ी के सबसे छोटे महंत हैं और अयोध्या में रहते हैं, लेकिन इनका जो है निजी निवास स्थान जो है अंबेडकर नगर के मिसरौली में। हम महाराज जी से जानेंगे, एक बार दिखाएंगे, मंदिर है और इसी मंदिर पर जो है हनुमान जी की सेवा करते हैं Suraj Das Mahraj जी। एक बार हम तस्वीरें दिखाना चाहेंगे, Suraj Das Mahraj जी कहाँ पर रहते हैं, इसके लिए जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर जिले से, और यही आश्रम बना करके महाराज जी रहते हैं। महाराज जी जय जय सियाराम,
जय जय श्री राम, जय बजरंगबली।
जय जय बजरंग बली। क्या कहना चाहेंगे, आज आप एक खुलासा करने वाले हैं। आप जो है हनुमानगढ़ी के अलावा आपका जो है अंबेडकर नगर में भी निवास स्थान है, यहाँ पर भी आपका आश्रम है, मंदिर है, यहाँ पर भी आप हनुमान जी की सेवा करते हैं। हमारे दर्शकों को बताइए,
जी, हम रहते हैं अंबेडकर नगर में, अपना आश्रम है, निजी आश्रम, हनुमंत कुटी मिसरौली प्रवर भारी।
यहीं पर रहते हैं। यहाँ पर कब से, से आ, सेवा कर रहे हैं?
जी, तीन साल से, जब से हम सनातन धर्म से हैं और जब से मतलब ये प्रभु की कृपा हुई हमारे ऊपर और जब से हम इन ये भगवा कलर का चोला धारण किया है तब से ही रहते हैं।
अरे महाराज जी, आप इस तरह सा गेटअप, एक बार इनका महाराज जी का आप गेटअप दिखाइएगा। जिस तरह से गेटअप पहने हैं, कहीं शादी विवाह में तो नहीं जा रहे हैं, क्योंकि आपने तो कह दिया कि अब शादी उदी नहीं करेंगे। आप भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरह आप भी कुंवारे रहेंगे, शादी उदी नहीं करेंगे, फिर इस तरह से वेशभूषा बनाकर कहाँ जा रहे हैं?
जी जी, आज अपने मंदिर से कलश यात्रा निकल रही है।
आज कलश यात्रा निकल रही है,
और भीटी से, भीटी काली माई चौरा है, वहाँ से होकर आएगी और यहाँ नौ दिवसीय कथा हो रही है, राम कथा, और इसीलिए हम सब लोग कलश यात्रा के लिए निकल रहे हैं।
कलश यात्रा की तैयारी है। आप पूरी तरह से तैयार हैं और जो दर्शक देख रहे हैं और इस स्थान पर आएंगे,
जी, हनुमान जी की कृपा रहेगी तो आएँगे और आएँगे, दर्शन करेंगे, अपना जीवन धन्य बनाएँगे।
अपना जो है जीवन जो है धन्य बनाएंगे। लेकिन महाराज जी जो है बड़ी चर्चा रही कि आप शादी विवाह नहीं करेंगे, आप बारह साल की उम्र में ये फैसला कर लेते हैं अब मुझे शादी विवाह त्याग कर देना है। लेकिन जो है ये कि शादी की चर्चा बड़ी तेजी से हो रही है बाबा बागेश्वर पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की। आपने वो वीडियो देखा है क्या?
जी जी, हो रही है, पर ये सब गलत बात है, झूठ बात है, ये सब अफवाह उड़ाई जा रही है, ऐसा कोई बात नहीं है।
हम्म हम्म। आप चाहते हैं कि शिवरंजनी तिवारी जिस तरह से ये कह रही हैं कि उनकी शादी जो है बाबा बागेश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री से हो जाए, आप चाहते हैं? आपका निजी विचार क्या है?
नहीं नहीं, किसी के चाहने से नहीं होता है और वो बाल ब्रह्मचारी हैं, वो हनुमान जी की सेवा में हैं, तो उनको रहने दें, डिस्टर्ब ना करें।
हम्म हम्म हम्म। उनको डिस्टर्ब ना कर, शिवरंजनी का डिस्टर्ब कर रही है क्या? वो तो कह करें कि बारह सौ तेरह सौ किलोमीटर कलश यात्रा छः छः महीने लेकर के निकल जाती हैं, बाबा बागेश्वर से शादी करने का संकल्प ले लेती हैं।
जी,
उनके सपने में जो है बाबा बागेश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री आते हैं। वो कहती हैं कि बाबा बागेश्वर सपने में ही जो है उनके गले में मंगलसूत्र डाल देते हैं, फूल पहना देते हैं, शादी कर लेते हैं, विवाह कर लेते हैं। क्या कितना उचित मानते हैं इस तरह से बयान देना सोशल मीडिया पर?
ये सब गलत बात है, ये उनकी सोच हो तो उनको पर्सनल रखना चाहिए और किसी को इतना डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए कि वो परेशान हो जाए।
हम्म हम्म। बाबा बागेश्वर कहते हैं कि जो बहनें हैं जो मुझसे शादी करना चाहती हैं, जो अनावश्यक तरह से बयान दे, दे रही हैं मेरे खिलाफ कि मैं शादी करूंगी, उनकी भी नाक जो है एक दिन सुपनका की तरह कट जाएगी, पक्का कट जाएगी।
जी जी, पक्का कटेगी। जी।
मतलब बचाएंगे नहीं, मतलब कि हो सकता प्यार प्यार, प्यार करती हो तो आप नहीं चाहते हैं कि किसी शादी हो जाए?
जब प्यार दो करने वाले होते हैं तब शादी होती है, एक के चाहने से कुछ नहीं होता, एक हाथे ताली नहीं बजती है।
हाँ, एक हाथ से ताली नहीं बजेगी।
जी।
लेकिन वो तो कह रही है कि वो हमारे प्राणनाथ हैं, हम उनसे बेइंतहा
कोई किसी से कह दे प्राणनाथ है, शादी भी हो रही है, नहीं हो रही है, तो ऐसे नहीं हो सकता है ना।
हम्म।
उनके मम्मी पिताजी जो चाहेंगे वो करेंगे कि अपने मन से कर लेंगे।
एक स्वामी जगत गुरु परमहंस आचार्य जी हैं, वो कहते हैं कि हम मेरी बाबा बागेश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री से बात हो गई है, फोन पर बात हो चुकी है, उनकी शादी में 500 करोड़ रुपया भी खर्च करेंगे, जो है उनके माता पिता से बातचीत हो गई, उन लड़कों से क्या बात करना, इस तरह से बयान देते हैं।
वो गलत बात है, वो आकर रिकॉर्डिंग सुनाएं, दिखाएं, प्रूफ करें, तब हम मानेंगे।
हम्म रिकॉर्डिंग सुनाए तब आप मानेंगे।
जी। जी।
वो कह रहे थे कि लाख दो लाख बाराती भी आएंगे, शादी भी होगी।
ये सब अफवाह उड़ाई जा रही है, ऐसा कोई बात नहीं है।
हाँ, ऐसा बयान देना क्या उचित है?
नहीं, ये उचित नहीं है, एकदम गलत है।
ऐसे लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
बयानबाजी बंद कर दीजिए, जो आपने कहा सुखना नाक कटेगी वही होगा।
<laughs> नाक कट जाएगी।
जी।
जय श्री राम, जय हनुमान जी।
जय श्री राम, जय हनुमान जी। अभी देख सकते हैं, अभी जो है हम महाराज जी के धाम में मौजूद हैं और आश्रम में मौजूद हैं। यहीं पर जो है Suraj Das Mahraj जी जो है पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं, वंदन करते हैं और यहीं पर रहते हैं। चाचा जी, आप क्या कुछ कह रहे थे?
हमारे हमारा विचार है हिंदू राष्ट्र हो सब सब एक राष्ट्र एक संस्कृत एक सभ्यता एक ईश्वर की उपासना करें।
हाँ, हिंदू राष्ट्र चाहते हैं आप? हाँ, हम्म, हाँ,
भिन्न भिन्न ये ईश्वर की उपासना कर रहे हैं ये स्वार्थ वर्ष हम निस्वार्थ वर्ष परमात्मा के विधान है सबका भला हो सबका कल्याण हो पूरे विश्व का कल्याण हो तभी हमारे हम सब सुखी रह सकते हैं।
हम्म, हाँ, हम्म, हाँ, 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 हाँ,
और भिन्न भिन्न मत मतांतर इसको छोड़िए एक मत हमारा धर्म है वेद।
हम्म, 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 वेद, हाँ,
हम वेद रास्ते पे चलें और राम भी चलते हैं कृष्ण भी चलते हैं हमको भी रास्ते पे चलना है।
हम्म, हाँ,
अन्यथा कोई रास्ता ही नहीं है।
हाँ,
और बच्चे हमारे जो बच्चे छोटे छोटे हो रहे हैं वो संस्कारवान हो गुरुकुली शिक्षा होनी चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
हर गांव गांव में देश देश में जिला जिला में तहसील तहसील में गुरुकुल शिक्षा होनी चाहिए।
हम्म। गुरुकुल शिक्षा की मांग कर रहे हैं, लेकिन यहाँ तो बच्चे इंग्लिश मीडियम में पढ़ने जा रहे हैं।
हाँ हाँ। नहीं इंग्लिश हाँ हटाएँगे इसको जिस तरह से मैं काले हमारे हटा देंगे।
हाँ, कैसे हटाएंगे? आपका कॉलेज है, आप हटाए, देश तो जो है संविधान से चलता है।
बिल्कुल। जब हम हम इस देश का अन्न खा रहे हैं इस देश का राज खा रहे हैं तो इस देश में हम क्यों नहीं कर क्या नहीं कर सकते हैं।
हाँ, मतलब आप गुरुकुल शिक्षा की मांग कर रहे हैं।
लाख। हाँ हाँ।
और भी कुछ लोग हैं, हम बातचीत करने की कोशिश करते हैं। आप लोग यहाँ पे आश्रम पे आई हैं, Suraj Das Mahraj जी, कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा बहुत अच्छा लगा।
ये Suraj Das Mahraj जी 12 साल की उम्र में इतना आ, कुछ बयान देते हैं, लोग उनको ध्यान से देखते हैं, सुनते हैं, सोशल मीडिया पर वायरल होते हैं। आप लोग को क्या फील होता है कि एक छोटा सा बच्चा है जो है सनातन संस्कृति को आगे बढ़ा रहा है,
हाँ बहुत अच्छा कर रहा जो हम लोग नहीं कर पाए छोटा सा बच्चा कर रहा। हम लोग क्या कर पाए कुछ नहीं कर पाए इतनी उम्र हो गई पैंतालीस साल की।
लेकिन कोई है जो आ, अलग जगा रहा है?
हाँ बढ़ा रहा हाँ अलग जगा रहा सनातन को बढ़ा रहा। बहुत खुशी की बात बहुत अच्छी जय हनुमान।
बहुत अच्छी।
हाँ बहुत हम तो
एक शादी की बड़ी चर्चा है, आप लोगों ने भी अगर वो वीडियो देखा हो शिवरंजनी तिवारी का, बाबा बागेश्वर धाम धीरेन्द्र के शास्त्री का।
हमने भैया देखा नहीं है देखो।
हाँ,
हमने वीडियो नहीं देखी झूठ नहीं बोलेंगे। आप
तो वो कह रही थी कि मैं सा, सा, वो मेरे प्राणनाथ है, मैं शादी उदी करना चाहती हूँ।
नहीं तो तो कह रहे हैं हम शादी ही नहीं
अगर एक तरफा अगर इस तरह से कोई बयान दे, आप क्या मानती हैं इसे?
ये गलत है गलत है भैया।
हम्म, इसे गलत मानती हैं।
हाँ।
हाँ, आप लोग जिस तरह से आई हैं महाराज जी की कुटिया में, कैसा लग रहा है? कैसा?
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और महाराज जी बहुत मन से सेवा कर रहे हैं हम लोगों की, बहुत प्रसन्न है वो हम लोगों के आने से और हमारे जो भाग्य हैं जो हम महाराज जी के साथ बैठे हैं आज, उनके साथ में आए हुए हैं।
जिस तरह से सनातन संस्कृति की बात है तो इसमें इसी बीच एक शादी की बड़ी चर्चा हो सोशल मीडिया पर, अगर आप लोगों ने देखा हो, शिवरंजनी तिवारी बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की, तो आप लोगों को क्या लगता है इस तरह से जो शिवरंजनी ने बयान दिया कि वो मेरे प्राणनाथ हैं, कलश यात्रा जो है 1500 किलोमीटर 1600 किलोमीटर लेकर चलती है, तो आप लोग किस तरह से, आप लोग भी युवा हैं, किस तरह से देखती हैं?
नहीं नहीं, ये बिल्कुल गलत है, वो ऐसे नहीं है, बहुत अच्छे महाराज जी हैं। उन वो जो भी ऐसा बोल रहा है बहुत गलत बोल रहा है। बहुत अच्छे महा काफ़ी टाइम से हम लोग भी उनके साथ रहे मिले, बहुत अच्छे महाराज जी, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म।
जो जिसने भी ये सब बोला है बहुत गलत बोला है।
वो कहती हैं प्राणनाथ है, एक तरफा बयान पर वो, वो भी बाबा बागेश्वर धीरेन्द्र के शास्त्री भी टिप्पणी करते हैं, कहते हैं जो बहनें जो है मैं इस तरह से बयानबाजी कर रहे हैं, उनकी भी जो ना, नाक है एक तरफा प्यार में जो है सुपर्णखा की जैसे नाक कट गई तो उनकी भी नाक कट जाएगी।
बिल्कुल कटेगी, क्योंकि उन्होंने बहुत गलत बोला है और वो इतने बड़े कथा प्रवक्ता हैं, उनको ऐसे नहीं बोलना चाहिए। बहुत अच्छे हैं वो, ऐसा कुछ भी नहीं है, जिसने भी बोला बहुत गलत बोला है, ऐसा नहीं है कुछ।
अभी हम खा अभी हम पहुँचे थे अंबेडकर नगर के मिश्रौली में Suraj Das Mahraj जी के आश्रम पर, जो है यहीं से भी कलश कलश यात्रा निकलना है और जो है नौ दिन का यहाँ पर भागवत कथा होगा, तो आप भी यहाँ पर पहुँच सकते हैं। फिलहाल आप क्या सोचते हैं, हमें अपनी जो है कमेंट राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।